चार रांती अभियान निसी को कहते युग निर्मां यही संकल्प हमारा यही संकल्प हमारा नमस्कार मित्रू गुरुशी चिंतन चैनल मां आपनू आर्दिक स्वागत करवा मां आवे छे आज नो विशे छे रोगनू कारण अने निवारा आपने बदा जानिये छिये के येनू जिवन निमित होई अने पक्रुतिना नियमनू उलगन कड़े एवोज मानवी विमार पड़े छे ते सुई जाये छे त्यारे ओड़ो बंद राखे छे अने खाती वे राए पूरी कचोडी ती पैठासी ठासी ने भरे छे ते ती चालू पन मुश्किल थवी पड़े छे जे मनूस्य मास मासली दारू आधि दी अने बारे छे जो आहर मा ले छे दे व्यायाम करतो न थी ते ते ने 155 पान शक्तो न थी यारे ते भोजन माथी पेदा थेला दुशित कच्छरो बहार माँ शरीर माथी बहार निकरतो नथी त्यारे एक पच्छी एक तत्चा मुत्रपीन अने फेवशा सिथिल बड़ी जाये चाये ते थी चरीर नीश्वाबाविक कार्यस्यली मा उनप आवेची अने एवा मनुस्यने रोगी कैवामा आवेची चरीर मा जमा थेलो दुशित कच्छरो न निकरवाने कानेच युवानी मा गडपन करता खड़ाप सितित थाई जायेची जीवन माटे अनेक चीजो घातक पन छे परंतु बुद्धि सारी लोको जीवन मा एवो रस्तो पर चाले छे के जोग जोवा सामवरवा मरता न थी जो आपने दरोज रेनेके नी अने खान पान पर चोकस द्यान राखिये तो पकड़ुतिना सारी द्यमा सारी रिते जीवी शक्किये छीए अने स्वास्ये न बगडता रोग नी कोई सक्केता रहती नथी चेम सूर्य उक्तावे तज अनकार दूर थाई जाई छे तेम सुंदर शास्ये नी साम में रोग पड़की सक्तो नथी ओशदी शास्त्रियोंनों कहिऊ छे के रोगनुस्तान सरिन ना तरल ततो माज होई छे लोई असुद थवा थी लोग पड़ा थाई छे रोगों हज्जारों सोरुपमा थाई छे अने तेमना हज्जारों चीन नों होई छे रोगना चीनों मुझब चिक्त सको ये तेमनों वर्गी करना करी उचे परन्तु पक्डुतिना पूजारी पाक्डुतिक शको माने छे के रोग लोही नी असुद ताने काणे पेदा थाय छे रोगनू काणर खोटा अहार भीहार छे खोडाक युग्यों लेवाती स्वास्ये जर्वाई रहे छे लोही नू परिब्रमन करनारा अंगो मां कोई प्रकार नी गरबर पेदा थाय जाय छे यारे लोही असुद बनी जाय छे लोही असुद थाय जता जो रोगनी चेतवनी न मड़े तो रोगी एमज मड़ी जसे पड़न्तु रोगनी चेतावनी मरता ते सावधान थाईने पोताने सामबाडी लेवानी कोशिस करेचे ते वेरा पोताना खोटा अहार व्याहार ने छोडीने पाक्डुती ना सर्रमा जायेचे ते सरीर मा आवेली अव वास्तरिक्ताती चेती जायेचे जो आपने सर्वात्त थीच पक्डुती ने चेतावनी पर दियान आपिये तो रोग थवानी कोई शक्यता हैती नथी जो विप्रित जीवन जीवीने तो रोज बरोज हालत बगडती जायेचे अने आपने त्रीव्य गती थी मोमा तना मोमा ओची जायेचे आपने मरी तो जीएचे बलके आपना रोगने संतानने वार्षामा आपता जीएचे अने ते वार्षागत रोग मनी जायेचे सर्वय रोगनों मूर पेट छे जो भोजन शाडी रेते पची जाये तेनु रास, लोई, मास, नान तन्तु, वीरिय, हाड मास मारूपांत थाय अने नकामों खच्रो मर 100 रुपे बाहा निकर इजाये तो पची रोगनी सक्यत्या क्या रहे पड़न्तु आउ मोटा भागे थतु नथी, तेनु मर नू प्रमार वदी जाये अने तेने लिधे दर्ड, शय, केंसल, गुम्डा, ताव, दम, उद्रस, आदी अने एक रोगों थाये छी शरीर माती मर अने रोगोंने दूर करवाना प्रहत्न ने ज रोग केवाई छी एक डोक्टरे साचेज कहिऊ मने ताव आपी दो, अने हुँ सर्वा रोगोंने बगाडी दो ए याद राखो के आपने रोगने मटारवानों न थी, बल के शरीर ने ठीक राखवानों छे आपने मूर कापमानों छे, डारियो नई, नई तर आज नी कापेली डारियों काले फडिती उगी चगे छे जारे, पधिक शरीर मा एकत्री त्विश्च ताव माथानों दुखावों के अन्य सरुपे शरीर मा प्रगट थाई जे त्यारे ते जीवन ना रक्षन औने शरीर नी शूजदी माटे होईची, पणतु मोटे भागे आपने दवावों खाई ने पकुडुती ना आशरुपने प्रगट थाटु अटकावी दहिएची आने लिदे प्रकुडुती वीशने काडी पेकवानी सकती औने योग्यतानों नास तायची, कोई-कोई वार्त थे वीश दर्द दाव आधिनाच चीनों रूपे जनायची आवी दसामा आपने प्रकुडुती खुल्ला मने योग्यरी ते पोतानी काडियर करी सकती नथी, त्यार तेने आपने मंदरों कहिये ची, ज्यारे मर्नी विश्चेश्टा वद्वा थी, औने कव ताव सर्दी आधि 100 रूपे विश्णी पड़ा काष्टा थरी जाईची, अने तेना प्रभावती सरीर ना अंगो विक्रुत के नास्तवा लागे ची, त्यारे ते प्रकारना रोगों ने आपने नासात्मक रोगों कहिये ची, आ प्रकारना रोगों च्वाई के केंसल ना नामे ओलखाई ची, आपना सरीर नी अंदनू विशच आपना रोग अने अ स्वस्तानों कारण छे, सरीर मां रोगों बाहर ती पविर्शतान ना थी, जो आपनों सरीर विजातिय द्रवियोती मुक्त होई छे, ते बाहर ना कितानों ने रोग विक्सावानों अवसर मरसे नहीं, जो तमें संपुन स्वस्त मनूस्यक, कोलेरा, प्लेक, एक्साविर ना जन तो पिवडावी दो, तो तेनों कसूत भगर्शे नहीं, बीजने पत्थर मां रोपी दो, के पेटी मां बंद कड़ी दो, तो तेनों नध हो आजनों समान छे, बीजनों तो त्यारेज अंकूडित थसे, के ज्यारे तेने परदुप जमीन खातार पानी प्राप्त थसे, आपने, कोडाक मारपद शरीर मां वीचात्य प्रदातों एकत्रित थवा न दई, और खान पान मां सयम जार्विये, फर और शाक बाजी खाईने तथा स्वबाविक रेनी केनी अपना मीनी, एकत्रित मर तथा विशने बाहर फेकी दई, तो कीटानू आपनू कसूत भगाड सक्षे नहीं, आधुनिक सब्वियतानों विकास्तावात नहीं साथे चाते, मनुष्य पोताना स्वबाविक जीवन नी वदुने वदू दूर थतो गयो छे, तेनू जीवन एटलू बदू और प्राक्रुतित बनी गयो छे के, जेने लिदे तेनू सरी रोगोनों घर बनी रोगोन तेने सब्वाविक जनाता नथी, मनुष्य जमजवानों भूली गयो छे के, शरी नो सब्वाव स्वस्त रेवानों छे, जे श्त्री पूर स्वस्त रहे छे, तेमना जीवननों निरक्षन करवा थी, खबर पड़ छे के, तेमने इना माठे प्रयास्क करवो पड़ तो नथी, जारे मन और सरीर ने सब्वस्त रेवानी टेव पड़ी जाए, छे त्यारे रोगने स्थान मरतू नथी, जो सिजीवता और सकती नी केंद्र रुप स्वास्य ने जारी सकाए, तो रोगों माटे सरीर मा कोई स्थान रहे से नहीं, शरी नो लोई जारे सूध और कोई रोग थतो नथी, वड़न्तू जारे लोई नू पोश्रवा दायक थतो नास्पामे अने विश्य युक्त बनी जाए, त्यारे अने करोगों थाईची, जारे आपना सरीर नो विकार, कच्रो, कार्डणनार रा अव्यों बर, मुत्र, पर्ष्रेवों उस्वास आदी, द्वारा रोज पेदा थनार कच्राने संपुण पने बहार फेकी दिता नती, यारे जमा थाईलो कच्रो लोई ने असूद करे छे, अने पछी रोग, कर्ष्ट, दूख नी शर्वात थाईची, जो लोई नो विकार युक्त थवा थी, सुच्चना दर्द के पिडाना रू पेद छे, इनो सभावज रक्षन करवानों छे, रोग्यों ना मित्र रूपने ओरकू जोई एग, एक छे के प्रकृती अने तेने ने चेतावनी अनुसार आपने चालवू जोई, अने चेतावनी ने दुश्मन समझी ने तेने दबावानों प्रहतन करवाने बदले, आप अने तेना कानों ने दूर करवाना बदले, दबावमां आवे छे, तो चेतावनी धिमी पड़ी जायी छे, अने तेनी चक्ति मंद पड़े छे, अही थी जीन रोगनी शर्वात थायी छे, आपने जीवणी सक्ति नी शूचक छेक जे, शरिना सपाय करवानों अने रोग पड़वानों अर्थ छे के सडीनी सपाय करवान सी सक्ति कम जोल पड़वी औने जीवनी सक्तिनों घटाडो थो पाकरुतिक चिकत्सामा उच्चालना चादनों छे बोजन जल वायो गर्मी अने कस्रा आ बद्धानों सयुक्त बणे समध्दाडिती उप्योग करवो जोए कद तो वास्त्वमा आच छे रोग औने रोगी नी सक्ति अनुशार एमनों उप्योग उच्चा वत्ते अंसे करवामा बूद्धी मानी छे रोगी ना उप्चार सरू करता पहला तेनों केस अभ्यास करो औने देनिक भोजन करम ने साली दिते जानी लेवो जोई है जो रोगी म असारी होई अने डोक्टर नी दावात उनों भदू उप्योग करतो होई तो एवा रोगी ने उप्चार करते वक्ते खुब सजाग रेवो जोई है भोजन जीवन आपनार तेमज जीवन अरनार पहन छे तीविय रोगों ना मोटा बागना लोको प्लान भोजन डेवाने का अधिक दोर्शा मां कहीं पर नहीं करता के वार भोजन नों त्याग करवानों आवे तो पूटा भगे बदा रोगों आपो आप समी जाए जी चीन रोगना रोगी होई पर भोजन मां आउगुन अगुन पर हम्मेशा ध्यान राखू जोई है यह बोजन योग्या होई थेन पर योग्या प्रमाल मां लेवू जोई है सफाय नों जितलों काम एक संत्रा थी थसे यह ना थी बमलू काम बे संत्रा करशे यह कदी विचार्वू नई हम्मलूत प्रमाल मां करता विश्चे शलेवामा आवसे तो ते विश्चनूज काम करशे शरीर स्वस्थ हो एत्याडे तो आ बाबत चरूरी चीचेज परनतु शरीर रोगी हो एत्याडे तो यहनों योग्या उप्योग करवो जोई है बोजन ना बे प्रकार चे एक कप कार अने बिजू कप निवाड़क भोजन मां कंद मूर्श्री वाईनी बदी लिला पांद्रा वारी बाजी अने केरा शिवाईना बधा ताजा फर गनाय छे आशिवाई डार बात रोटली मास मासली तेल गीत मेवो आधी कप दायक छे कप निवाड़क भोजन ज रोग दूर कर परवामा सहायक निवडे चे ए वातमा कोई शंकार नथी परनतु इनो अर्थ ए नथी के मनूस्याने कप कारक भोजन नी सरुआत ज नथी जो रोगीना भोजन मां थी बदा कप कारक पदार्थ अटावी देवामा आवसे तो शपाईनू काम जरब थी थसे अने तेने काने उबद्रव एटलो जरब्पी अने विशे स्थसे के रोगी तेमनों संबाड़ी सक्षे नहीं आथी सपाईनू काम दिरे दिले चलावा माटे कप कारक भोजन नू प्रमान कमस्य कटाड़ू जोई अमुक मरियादा मा सपाई थाई गया पछी चिकेवर कप निवारन भोजन पर रोगी रही ने चकेछे रोगी ने शक्ति मुझब किटला दिवस्चुदी कप निवारन भोजन पर राख्या पछी थोड़ा प्रमान मा कप कारक भोजन आपू जोई गप कारक भोजन मा केवर गावनी रोटली अने थंडू दूद योग्य गनासे दालों के नोगी सवाड बपोर शांज अथां त्रण वक्त नोग भोजन लेचे तो सलवात मा रोगी पहला परोनो रस आपको अने शांजे भरोक आपवा बपोर ना बोजन मा काचा साग बाजी नासलार नो प्रमार विशेश राखू अने पछी सांज ना बोजन नो प्रमार भदू डाखू दिरे दिरे सांज नो बोजन पन कप निवारक खाद्र बदार्तनों कडावू एक कार्य क्रम नकि करी ते मुझजब चालू जोरी häufशेश चो एक महिना नो क्रम नकि करी तो एक अठ्वारि 전에 पैवर कफ निवारन भोजन लेवू जोरी पचि एक अठ्वारियू केवर बपोडे कपकारक भोजन रूपमा रूपमा रूटली उमेरवामा आवे छे अने एक मैनाना बाकीना दिवसो मा साजना समये पन कपकारक भोजन मा थोड़ा दूदना रूपमा लेवामा आवे आप चि मैनाना दिवसो बाकीना दिवसो मा सवारे फर बपोडे काची पाकी सागबाजी अने रूटली अने साजना दूद फर ओई छेम जेम सकती वत्ति जाए अने सपाय थत्ति जाए कप मिहीन भोजन नो समय वदारता जवु जोई अने कप युक्त तता मैनाना बाकीना दिवसो मा समतोलन भोजन ग्रहन करता चेवु जोई है लोगने दूर करवानू मिजु असरकाडक साधन पानी चे सर्वने माटे बीवा अने सपाय माटे सुद्ध पानी नी आवसेक्ता होई चे पड़न तु पाकड़ु तेक चिकित्चा नो विशेश उप्योग धाई चे सरीर्मा वदेली गर्मीने सांत करवा माटे केटलाक विशेश था असनान चोधाया चे आसनानो नी संक्या घणी बदी चे आमा वर पड़ चिकित्चा करवा माटे साधान रोगों ना लुई ने कुणे कि बाड़ा बतावेल मेहन औने पेंडु शनान शर्वोतम चे पेंडु शनान सरीर्मा वदेली गर्मीने पेडु मा लावीने सांत करे अने मेहन शनान नायूने ताकात पुड़ी बाड़े चे गर्मी शांत करिया पची ताकात पुड़ी पाड़ानों काम सरू करू जोई है आती केटलाक दीशो सवा सांज पेंडु शनान करवामाँ आवे पची सवाडे पेंडु स्नानने बदले मेहन शनान करवामाँ आवे केटलाक लोगों यह समझे छे के चो आशनान लामा समय सुधी लेवाती भदु भाइदो मर्शे तेथी आश्नान कलाको ना कलाको सुधी करेचे, इमा सक्तिनों अप्याई थाईचे, कमजोडी वदेचे, यने मनों वांची तो फ़र घटेचे, श्नाननों उप्योग खुब उद्धी पुर्वक करवो जोई, जो श्नाननी आवसिता वधू जनाई, तो बेवालने बदले त आश्नान कलाई ठेक गनाशे, पान दरेक वक्ते वधू समय सुधी नहीं गरवो, गल्मिना दिवसोम आश्ना थंडी Interesting करता वधू समय सुधी करिश शकाई चे, उप्यतु समय स्काई चे, पान्तो एक मनों दोप वधू कला समय महिं चैग गनाशे, तेटलू भिजा मान है, नई गणै रोगने रोगीनी सक्ति जोई ने समाई निश्चित करवो जोई आश्नानों ने 57 मिनित तिलाई 15 मंदर मिनित सुधी करवो उचित गणा से उने लोई कुने ना प्रखड हिमायत ती आश्नान पर छी पर्ष्यों काडवा पर गणों बार मुके छी जो रोगी मां कस स्रत करवानी ताकात न वोई तो अगनीनी पासे बेश्वानी सला आपे छे आ बाबत खोटी छे पंतु जेमा ए समझू जरूरी छे के आश्नानों करवा थी जे ठंडक मेदा थाए छे ते दूर थवी जोई अथा आधिस्टान करता पहलानी हालत तै जवी जोई क्याई इत प्रशेवो आउतो होई अने आश्नान पची पर्शेवो लावानी सला आपे शकाये छे नई तर अपवाती नथी आधिस्टान कर्या पची शक्ती मुझब हरू दोडू अरवी कसरत करवी पूर्ती छे येवो असक्त होई येवो मातू काडिने खुला सरी रेज गर्मी ना बेशी सके छे अत्वा गर्म कपडा ओडी सके छे वायो ना प्रयोग विशे घणा ओचा चिकत शको अने रोगियो ध्यान आपे छे रोग अने वायो ना प्रयोग ने प्राणययम कैवामा आवे छे येनो बदितिसर प्रयोग करवा आथी अनेक रोगो दूर थाये छे वाय प्रियंऄ दोड़ करतो जनें देद स स सब्सक्राह मत नुद्ध तक करते नों रेकों फरकाूल्ट,पियां की ऐसी धरल से का प्रियंग सक्कंपनां पजने। पोच्ता तेनी सर्जीवनी सक्ती सरीने पकडी लेची आथी नकामा वायूने रोकवानों कोई फायदोर नथी वायूना प्रयोकती क्रिया दिश्चे दर्म्यान कितलिक वार करी शकायची आ उप्रान कर्मीनी सर्जीवनी सक्तीनों पोच्तानों प्रभावची तेमाथी मर्न अल्ट्रा वायोलेट किनो रोगनो नास करवानी घणी इशेश शत्ती होई चे ठनीना दिवसो मा कोई वार वराल पंड लाई सकाई चे सुर्यस नान मार्टे दिवसो मा कोई पंड समय कुल शरी ने सुझ जोई सड़त मात्रा एतली चे के मातो बिना तुवालेती टाकेलो रेवु जोई गर्मी लिधापची ठन्डा पाणी मा स्नान करवु जोई अने बिना कपडाती सरीने लुछु जोई सुर्यस नान चक्ति अने टेव मुझब ओचा वता प्रवाल मा दर्लोच अठवा अठवार्यमा चार प्माच दिवस अवस्यक करवु जोई गर्मी ना दिवसो मा अठवार्यमा एक कजवार आशनान पूर्तु गर्मी जलत होई तो केलना पांद्राने सरीर ने ढाकी सकाई लोईनू पड़ी ब्रह्मन योग्या राखवा माटे कसरत खुब योप्योगे चे रूधत तोनो अर्चे लोईना पड़ी ब्रह्मन मा उनव आथी लोगी ये रोगने दूर करवा अने ताजगी मेरावा कसरत नो आश्रो लेवो जोई कोई पण कसरत लोईना पड़ी ब्रह्मन माटे सहायक थायची सकती अनुसार कसरत करवी जोई फरवानी कसरत कोई पण उमनी व्यक्ति करी सके छे, बाले कसरतों थी जे मुशिवतों होई छे ते फरवा मा होती नथी, आथी रोगियों ने मुख्य कसरत फरवानी छे, शक्ति अनुशा सवासां जेक थी चार माल चूदी फरवा जही शकाए, चिकचा सास्तरा नमा स्नान करिया पछी फरवानों समय योगियों बतावी होची, आवेराये फरवा थी कसरत नी साथे शना पछी जरूरी गर्मी पहन पेदार थाएची, बने त्यां सुदी रोग ने सरर समद्जो जोई, योगियों उप्चार थी रोग भयानकता आप घटी जाएचे तेमा कोई संका नथी, कदी निरास्तो न थवू जोई, रोगीने स्वस्त थवानों अवस्यक रिश्वास हो जोई, आ विश्वास ना बरने आधारे रोगीने बगारेने स्वासे पाचो मेरवी शकायेचे, अथवा जिवन नाम लुत्यों ने बेटी शकायेचे, आथी, स्वस्त पोई तेवू आचना करवू जोई, अने हमेशा पोताने सक्ति स्वास्या प्रसंता आशाने पूर्ती नों केंद्री समझू जोई, आम करवाते, ते बदा तमारी पासे बोलाव्यावीना दोडी आउसे, आजना विग्णान युगमा पन केटलिक व्यक्ति ओ शरीर ना मर अने विशे एकत्रत थाई जाए, तेवी मुर्खाई करेचे, तेवो जाने चेके कहीं रहिया होई, ए रोग, ए अस्वस्ता तमें बदालो, मारा सरीर मा निवास करो, हूँ तमने निमत्रन आपूछू, तमारा माटे सरीर मा योग्या वात्तावन त्यार करो तमने आमत्रन आपिने बोलाऊ चू, तमें आउसो, तो हूँ तमारी सिवा करीश, जो आपने आहार विहार मा सयम राखिने, तो नाने योबर मा मृत्यों नो शिकार बने शक्किये चिये, नहीं है, पड़न्तो आपने सरीर जेवा सुक्षम मशीनों नी गणी ओची दरकार राखिये ची, आप मशीन किटलों किमती चे, ए वात समझवा न थी, जो एनो एक भाग मान खराब थाई जाए, तो अरड़र धन खर्च करवा चता पन ते नो भाग इमा बेशाडी सकातों न थी, जो तमें तमारा दात तुटी जाए, तो दात ना डोक्टर पासे भी जो ल गावी दे चे, परन्तु एक अठवारिया पची खराब देखावाल लागे चे, तुटी जाए चे याने असली नी जेम काम कर राख तो न थी, जो दात जेवा साधान अंग नी वात चे तो आख ग्रदय एप जा, अन्य सुक्ष्म अंगो नहीं वात तो कैंक जो दित चे, एँ अंगो मा एक वखत बगडिक जाए, तो मानवी बजार माती खरीच शकाता नती, याद राको तमारू सरीर एक अव मुल्य खजानों छे, एक ती किमती बागनों बनेलू छे, एमा एवी विचितरताओ समायली छे के एक वखत नष्ट थाई, जता तेने फड़िती बना अवी शकाती नती, आखो सुर्यना कुदर्दी प्रकास मा कार्य करवा माठे सर जाएची, पर तु आपने दिश्या सोई रही एची, अने रातरे विजली ना तेजे जो जोशनी मा वाची एची, एमाज सिने मा जोही एची, आखने समय करता वेली बगारी दाईची, दातो अब भक्षिय प्रदातों खाईची, जे खुब गरम के खुब ठंडा ओईची, तेवो पदार्थी चावी ने दातों ने बगारी दाईची, पेटनी बाबत मा पांड विचित्र वर्तन करता करिये ची, तिखा तम तमता मसारावारा, पूरी, कचोडी, मिठाय, खाता पद अब भक्षिय पदार्थों दाड़ू मा शूपी चा न जाड़े केतला है राज से पदार्थों आड़ोगिने आपने अगनी नी बठीना शिकार बनिये ची, पान बेडी तमाकु बांग चर्वी युक्त चत पट्टा भाणे पदातों पेटमा भरी ने तेरी पाचंशक्त गट्राड़ी दैये ची, माधक दरव्यों ना प्रत्यक्स विश्विशे कोको चरस दारू गांजू अपे मांग वगेर अब भक्षिय पदार्थों छे ए वात्तिती कोन अजान छेड़े ची, मान तता मगज प्रत्यनों आपनों ना च्छा इना खतापन चड़िया तो छी, राजसी और तामसी खोड़ाकती तेने अनुरूपच विचाड़ों चर्मे ची, तामसी खोड़ाकती मन चंचर, तामी, क्रोधी, लालचु और पापी मने ची, आपने बल्ले गम्मे तिम्नी साधना के एकागरतानों मावलों करी है, पर अदु तामसी खोड़ाकती स्वयम प्राक्रुतिक चीजों ने खाय ने खाय ने मनुस्य, काम, प्रो, निष्टां, मारपार्ट ने वसी भूत्त थै ने कुक कर्म कड़ी दे तो एमासू आस्चरिय, मनो विकारोंना ड्रणति आपनि मासिक लुथयों ने शाड़े करुथयों साथे बनिने अनेक प्रकार ना रोगों पहिदात कहरेचि, मनो विकार आपना ल त्यारे लोई मां एक प्रकारनी गर्मी आवी जाय ची। रोम में रोम आंदोलित थई जाय ची। चो वास्णानु उट्टांड वदी जाय तो गर्मी सोजो गुपतांगण अनेक रोगो सप्नदोस बहुमुर्त्र ने पेशाम न अनेक गुपत रोगो पेदा थाय ची। येत बाई, क्रोद, रुण, इश्रा, बदलो, लोब, वास्णा आ बद्धा पर नियत्र न रेवाती मनुस्य उत्यजित थई जाय ची। इच्छाओनी विवित्ता मुझब मनो विकारों मा अनेक विद्धत्ता नो विकास थाय ची। प्रत्यक्ष मनो विकार पोतानी जटिल पे को धारों कलेची। स्वयम पन्न आ अत्याचारों माटे आपने पोते जवाबदार छी। आपने स्वयम लोगोंने निमत्र आपीने बोलाविये ची। पक्रुती नो पोकारने जे लोकों अउगणे छे तेमने जात जातना रोगों रेदु खेरी लेची। प्रकुतेक अउगणना करवानू परिणाम डर्ण के रोग छे। आवी अउगणना आपने जात जातने गर्मी करिये ची। ओईश्वास्त मनुस्य ज्यारे पोताना अत्याचार करेचे त्यारे ते रोग गरश्ट बनेचे। शातानन भूलों ना बदलामा पक्रुती आपने मामूरी स मातानों दुखाओ, ताव, पैटनों दुखाओ, करणीने छोडी देचे। परनतु नियमों नुसतत उलंगन न करवा थी, मोटा मोटा जतिलनल रोगोनी सजा करेचे। पक्रुती ना नियमों जो अटल छे, ते पोताना नियमों अनुसार आ सरीनों संचालन करेचे। जो तेना मार्ग मां आपने कोई अर्चन उपिक न करिये, तेनों कार्य चलवा दैये, तो आपनों दिर्दाइश्य सुख लोटी सकिये छी। मनुस्य प्रकुती थी चेटलों दूर गयों अने तेनों संप्रक छोर्यों तेटलों इज बीमारियों वदी छी। बार्थिय संस्क प्रकुती दूर्चियों मुनियों हमेशा प्रकुती माताना संप्रक मारेवानों विब्देश आपता रहिया छे। आ सब्यताये आपने सोथी वदू सुखी अने दिर्द जिवन दान आप्यू चे जारे। आधिकार आधिमम युगना प्रकुती ना खोडामा रमतों कुद्रतों तोफान मस्ती करतों हतों त्यारे सोथी वदू आनन ददू। च्यारे ते सब्यताना बंधनमा पुरायों त्यारे ते नयों प्रकुती साथिनों सबंद तुट्वा लाग्यों। प्रगतिनानां में पर दिले दिले प्रकुरूतीती दूर धतो गई उंपनिनामे हाजे ते विवित्ध प्रकाने बिमारी नो शिकार भनियों छी पाक्रुतिक जीवन ती दूर हटावानू कारण छे एचे आपने आजकालना सब्यता पूर्ण मित्या आहर विहार थी आपना सरीर्मा विश्य जमा थायचे दुशित मर पहला पेटना अंदरना चिद्रों मा एकत्रित थायचे त्यार थी विविद अंगो मा जैने पोतानी खडाप रभाव देखाडेचे आपना माती मोटा भग्ना लोको पोताना दात्वडे पोतानी कबर खऊदेचे पोताना बोजनने एव अपाक्रुतिक बनावी नेचे के पेटमा एक करियारनी दुखानी मनी जायचे आपने बोजनने भूक मिटावा माटे करता नाथी बलके स्वाद माटे विद प्रकानी मिठायों चट्नियों अथानाओ स्वादिश चुल्डों तरेला पदार्तों अबक्षिय प्रदातों उप्योग सरू करी दैयेचे आपने सामे चपन प्रकाना बोजननों भड़ेलो थार आवेचे ने आपने भूक नाववा चता पर तेवड जीपना स्वार्ति प्रेरेने ठासी ठासी ने खाईचे सब्यो जगत मा बनावटी रसो तथा स्वादों नो उप्यो बोधी रहियोचे अने मोमा पडिने मनुश्य पाक्डूते क्रसो तथा स्वाद ने बोली रहियोचे मोटा सहिरो मा हलवायो मिठायो वाडा आथाना मुलबावो नवा नवा मिस्रों नो थी विविद्ध वस्तो त्यार करीचे चा बीडी सिगारे तमाको सुपारे मोटा कारखाना हो अने वस्तो नुई छजावी लिद्धुकानों मोटी संक्या मा जोवा मरेचे फर अने शागबाजी पन ए रिते त्यार करवामा आवेचे अने इतला बदा पदार्तों ने खटास वगेरे उमेरवामा आवेचे थेना स्वाद मूर्श वाद विकुरूत थाई जाईचे खाती वेराए एक खबर परती नती के आपने कई चागबाजी खाई रही आचे एमा विटेमिन तो मिलकुल नर्ष्ट थाई जाईचे खांडनों उप्योगोदी नहीं होछे, विवित प्रकार नी चरबियों और मासाहार नो विवार समधार वेक्टियों मा वद्वा लागियों है मासाहर हिन्योई शुकपली मासणों उप्योग सरू करियों चे आजे ज्यारे दुनियमा खावा माट एक एक ती चर्या थी चीजों प्राप्त छे त्यारे महाशाहर नों प्योग जोई ने एउ जनाई छे के मनुश्य जागी ने फरीती सुरी जवाने त्यारी करी नहीं हो छे जै गुरुदे जै गुरुदे जै गुरुदेव जै गुरुदेव गुदाेय दुनियमा थमेपन आहोति आपों युग्रची पनिशी रामसर माहा चाड़ी जे वर्तमानिगुणी समस्यानू सबाधन करता अज्जारो पुष्टकों लख्या छे जे आपना पासे एक पुष्टक रोगनू कालान डिवारानू साम्री वाची ने हमल मालावे तो जीवन बनती जे बीमारी नी घतनाओ ग्रमस उचीत थती जासे अने आपनों जीवन सदाइस चारो और स्वस्थ रहे तेवी सुक्ता में